Good evening everyone. Regarding UFM में आने वाली थी आज और पहले ही बता चुकी थी आप लोगों को। वैसे 18 दिन हो गए हैं घर में बैठे बैठे, होपफुली आप लोग अभी भी मोटिवेटेड हो गए और प्रॉपर तरीके से आपकी तैयारी चल रही होगी। ऐसे भी काफ़ी कुछ हम लोग ऑनलाइन भी कर रहे हैं और मेरे क्लासेस ऑलरेडी KD LIVE में चल रही है, इसीलिए आप लोगों को ज़्यादा परेशानी नहीं हो रही होगी। और रिगार्डिंग UFM मैं आपको गाइड करना चाहती थी, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, दो तीन दिन, पिछले दो तीन दिनों से हम लोग किसी एक प्रोजेक्ट में बिज़ी थे जो आ, मैं चाह रही थी कि सारे हम लोग आ, एक सेल्फलेस सर्विस प्रोवाइड करें, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करें जहाँ पे सारे हम लोग टीचर्स आके और एक सेल्फलेस सर्विस प्रोवाइड करें स्टूडेंट्स के वेलफेयर के लिए। तो उससे रिलेटेड कुछ चीज़ों में मैं काफ़ी व्यस्त रही, पिछले करीबन चार दिन से उसमें मैं व्यस्त थी। हालांकि जब आप बहुत लोगों को लेकर चलते हो तो बहुत माथापच्ची भी होता है, तो बहुत सारे लोगों को लेकर चलने पर तो काफ़ी प्रॉब्लम हो रहे थे, लेकिन अल्टीमेटली कुछ हम लोग ज़ीरो डाउन कर रहे हैं और बहुत जल्दी हो सकता है लॉकडाउन खुलने के बाद एक हमारे तरफ से, हम सभी टीचर्स की तरफ से एक सेल्फलेस, सेल्फलेस इनिशिएटिव के रूप में, एक सेल्फलेस इनिशिएटिव के रूप में हमारे जो टीचर्स हैं उनके द्वारा कुछ हम लोग करने की कोशिश करेंगे। अब आते हैं हम लोग UFM की तरफ। तो देखो बात क्या है, आ, उसके लिए भी मैंने सोचा पहले मैं होमवर्क कर लूँ, क्योंकि आप लोग आ, सिर्फ आके लाइव और हल्ला मचाने से कुछ नहीं होता। अब जो पिछले चार साल पहले जब ये आ, शुरू हुआ था डिस्क्रिप्टिव, उससे रिलेटेड मैं बता दूं आपको, उस समय chsl के एग्ज़ाम में ही कुछ बच्चों ने स्केच पेन इस्तेमाल किया था और कलर्ड पेन जैसे ग्रीन, येलो और रेड वगैरह इस्तेमाल किया था। उस समय उन लोगों को ज़ीरो मार्क्स अवार्ड कर दिया गया था और वो लोग कोर्ट गए थे और कोर्ट में जो डिसीजन हुआ था उसमें ये था कि बच्चे जो गलती किए हैं वो इग्नोरेंट और इनोसेंट मिस्टेक है, इसीलिए ऐसे जो इनोसेंटली मिस्टेक किया गया है वो UNFAIR means के तहत नहीं आ सकता। अब देखो, आप लोगों को सबसे पहले बता दूं कि आप लोग जो ट्रेंड चला रहे हो ट्विटर में और बाकी सोशल मीडिया में, उससे आप बहुत सारे आ, मीडिया का ध्यान अपने तरफ आकर्षित कर सकते हो, लेकिन उससे सिर्फ ध्यान आकर्षित होके एक अच्छी बात हो जाएगी कि मीडिया में ये चीज़ हाईलाइट हो जाएगा। तो आप जानते ही हो कोई भी कमीशन है वो थोड़ा प्रेशर में तो आ जाता है, ठीक है।
तो लेकिन इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है ना कि अगर आप इसकी बात करोगे कि UFM क्या है तो उसका एग्जैक्टली तो मीनिंग है UNFAIR means. UNFAIR means उस समय शुरुआत हुई जिस समय स्कूल्स में सीबीएसई हो या आईसीएसई बोर्ड हो, तो हम लोगों को ये रहता था कि हम लोग अपना नाम नहीं लिख सकते थे और लेटर्स वगैरह में नाम नहीं लिखा जाता था, इसीलिए क्योंकि माना जाता था कि टीचर्स और स्टूडेंट्स के बीच में एक बॉन्ड हो जाता है जिसके बाद टीचर्स अपने जो फेवरेट स्टूडेंट्स हैं उनको ज़्यादा मार्क्स दे देते हैं। तो इसीलिए वो सब हटा दिया गया था कि आप अपना ओरिजिनल नाम नहीं लिखेंगे। अगर नाम वहाँ दिया है लेटर में तो उस नाम को उस लेटर में वो नाम लिखोगे, नहीं तो एक्स वाई जेड लिखोगे। जहाँ एड्रेस की बात हो वहाँ वन टू थ्री लिखोगे। लेकिन हुआ क्या कि जो स्टूडेंट्स थे वो UNFAIR means को ये एक दायरा एक्सपैंड करता गया, चाहे वो कोई कमीशन हो या कोई स्कूल हो। लेकिन स्ट्रिक्टली देखा जाए तो UNFAIR means का मतलब है मेरा फ़ोन नंबर, मेरा घर का एड्रेस या किसी तरह का कोई चिन्ह हो जो मैंने वहाँ छोड़ा हुआ हो। अपना नाम तो होगा ही होगा UNFAIR means में, लेकिन सीबीएसई का बहुत ही फिक्स्ड रूल है और वो ये है कि हम आराम से X Y Z examination hall one two three वगैरह लिखते आए। अब देखो कोर्ट भी क्या है ना, कई बार ऐसा होता है कि कोर्ट आपके इंटेंशन को देखता है। कोर्ट ये नहीं देखता है कि हाँ ये UNFAIR means में आएगा कि नहीं आएगा, कई बार आपके इंटेंशन को देखता है। अगर उनको ये महसूस हो कि इस स्टूडेंट ने 25 Z oblique three इसलिए लिखा है, अगर आप इस चीज़ को एक्सप्रेस कर सको तो कि हाँ हम ऐसे जगह पे रहते आए हैं जहाँ पे हमारे एड्रेस ऐसे ही व्यक्त होते हैं, इसीलिए ये एक बिल्कुल इनोसेंट मिस्टेक है जो हमने एक इमेजिनरी घर का नंबर लिख दिया जो कि नहीं होना चाहिए था। लेकिन अगर आप UNFAIR means में अगर कोर्ट जाते हो तो आप लोग सभी जाओगे, आपको ये पता है, आप लोग सब जाओगे। अगर आप सब लोग जाते हो तो ये एक काफ़ी दबाव बनता है और जब हम इनोसेंट है तो एक इनोसेंट मिस्टेक कर दिए। हालांकि देखो एक चीज़ है, कुछ लोगों ने कुछ इमेजिनरी नाम भी लिख दिया है, वो कह रहे हैं कि नहीं गलती से लिखा गया, तो फिर तो मैं आपको बता दूं कि कुछ चीज़ें इसमें होगी जो ssc नहीं मानेगी। लेकिन जिन लोगों ने मुझे दिखाया है कि हाउस नंबर वन टू थ्री पे या एक्स वाई जेड पे दिया है, ये सब तो बिल्कुल मैं कह सकती हूँ इसका मतलब है जो उनके पेपर्स करेक्शन कर रहे हैं वो सीबीएसई के नॉर्म से भी अवगत नहीं है। सीबीएसई भी के भी जो टीचर्स वो इतना तो जानते ही हैं, इतना अच्छे से जानते हैं कि वो एक्स वाई जेड और ए बी सी और पी क्यू आर तो एकदम अलाउड है, ये वो अच्छे से जानते हैं। इसलिए जहाँ तक मेरा मानना है कि आप लोग सब जा सकते हो। अच्छा, कुछ स्टूडेंट्स मुझे मैसेज किए, मैंने कहा कि आप लोग कोर्ट जाओ। देखो अभी ना ssc खुला है, ना कोर्ट खुला है, कुछ भी नहीं खुला है। आप लोग आपस में एक इंटरेक्ट करके किसी के साथ आप टाई अप हो सकते हो, किसी लॉयर से सजेशन ले सकते हो, अब जैसे कैट वगैरह के किसी अच्छे लॉयर से सजेशन ले सकते हो, ये सब होमवर्क करके रख सकते हो। अभी आप उसके अलावा और कुछ भी करके नहीं रख सकते हो। अब कुछ लोगों का कहना है कि नहीं, हमने तो chsl दिया ही नहीं, हम तो cgl को लेकर चिंतित हैं। देखो chsl हो या cgl हो, आप कोई सा भी एग्ज़ाम दिए हो, अगर आपको लग रहा है कि ये गलत है तो आप उनका सहयोग करो, नहीं तो सिर्फ अगर कोर्ट जाने की बात है तो सिर्फ एग्रीव्ड पार्टी ही कोर्ट जा सकती है जिसके साथ ऐसा हुआ है। जो एग्रीव्ड नहीं है वो एजम्पशन पे तो कोर्ट नहीं जा सकते, लेकिन आप उनको सपोर्ट तो कर सकते हो जो एग्रीव्ड है। क्योंकि मैं आज से नहीं, मैं तीन साल से इस चीज़ को, इस सवाल को उठा रही हूँ। इस चीज़ को मैं तीन साल से, इस बात को मैं बार-बार उठा रही हूँ कि सिर्फ टिक मार्क टिक मार्क कर करके वो मार्क्स बिठा दे रहे हैं। देखो फर्स्ट टाइम उन्होंने जो स्वच्छ भारत अभियान के समय में जो सबसे पहला एग्ज़ाम था, उन्होंने उस समय बताया था हम फॉर्मेट में मार्क्स कितने देने वाले हैं, हम कंटेंट्स में कितने देने वाले हैं, हम इंफॉर्मेशन पे कितने देने वाले हैं। लेकिन ऐसा कहीं पर भी किसी के पेपर में मुझे तो दिखाई नहीं दिया। सिर्फ टिक मार्क करते हो और मार्क्स बिठा देते हैं। आप लोग खुश भी रहते हो, आप दुखी होते हो, कुछ करते भी नहीं हो। अच्छा, दूसरी बात है, एड्रेस जो दिया था वो सिर्फ दिया है लोधी रोड और न्यू दिल्ली। भाई लोधी रोड दिल्ली में रहने वाले लोग जानते हैं लोधी रोड इतना बड़ा है कि भाई कुछ तो हाउस नंबर लिखेंगे। अब हाउस नंबर वन टू थ्री लगाया तो भी प्रॉब्लम। तो इसका मतलब है कि आप सब जा सकते हो कि अगर, अच्छा दूसरी बात है, कुछ लोग ये कह रहे हैं मैम हमने वन टू थ्री नहीं लिखा, हमने ट्वेंटी फाइव जेड लिख दिया या ट्वेंटी फाइव थर्टी थ्री लिख दिया। ऐसे में आप अपने एग्जाम्पल के लिए आप पिछले साल के बच्चों के आंसर शीट देख सकते हो। अगर उसमें कोई ऐसा इमेजिनरी नंबर लिखा हुआ है और उस समय उनको मार्क्स दे के पास किया गया है और वो नौकरी में लगे हुए हैं, तो आप उनको अपने लिए लगा सकते हो कि ऐसे बीच में कभी भी कोई इनका नोटिफिकेशन नहीं आया कि हम अब तक के बच्चों को तो पास करते आ रहे थे, अब ऐसा कोई इमेजिनरी नंबर भी रहेगा तो हम पास नहीं करेंगे। तो हमें रातों रात सपना नहीं आएगा कि ऐसा कुछ हुआ है। लेकिन फ्रैंकली देखा जाए तो आप सीरियल नंबर लिख सकते हो one two three P Q R A B C X Y Z. ये मैं बार बार अपने डिस्क्रिप्टिव बैच में अपने स्टूडेंट्स को बता चुकी हूँ।
अब अगर इमेजिनरी नंबर लिख रहे हो 25, 33 या 749 तो ये सब थोड़ा सा सही तरीका नहीं होता। लेकिन मेरा यही मानना है कि अगर इसके पहले जो पेपर्स हुए हैं और उसमें ऐसे इमेजिनरी नेम या नंबर लिख के अगर वो पास हुए हैं तो आप उसको लेकर और अपने पेपर को लेके कोर्ट जा सकते हो कि जब उनको पास किया गया है तो हम इनके पेपर्स देख के हमने तैयारी की थी, इसलिए हमें भी पास किया जाए, क्योंकि ऐसे बीच में कोई इनका नोटिफिकेशन नहीं आया है कि अब से इनको मान्यता नहीं दी जाएगी, अब ऐसे पेपर्स को हम UFM में डालेंगे। देखो बहुत सारे बच्चे UFM में, अब मैंने कई बार जवाब दे दिया है उनको कि आप जीत जाओगे, क्योंकि सीधा सीधा देखा जाए तो एक तो डिस्क्रिप्टिव का करेक्शन का तरीका ही मुझे पसंद नहीं आया कि कोई भी बच्चे को पता ही नहीं चलता है कि हमको साठ आया तो क्यों आया या हमको चालीस आया तो क्यों आया। कोई दो कमेंट तो लिखेगा जो वहाँ पे वो पेपर करेक्शन कर रहा है, वो मुफ्त में तो कर नहीं रहा है, उसे पेपर करेक्शन करने के पैसे मिल रहे होंगे ssc के द्वारा, तो क्या आप दो लाइन नहीं लिख सकते हैं उसमें? ठीक है, तो अगर पैसे लिए जा रहे हैं, हम लोग भी यहाँ पैसे लेते हैं तो खून पसीना एक कर देते हैं पढ़ाने में, आपको बैठे बिठाए खाली पेपर करेक्शन करने के पैसे मिल रहे हैं तो कम से कम चार लाइन तो लिख सकते हो कि बेटा तुम्हें हमने चालीस दिया तो क्यों दिया। दूसरी बात है UFM का जिन्होंने वन टू थ्री और एक्स वाई जेड में भी जिसने UFM दिया है उनको तो स्ट्रेट अवे आगे से पेपर करेक्शन करने से ही रोका जाना चाहिए। इसका मतलब है वो सीबीएसई के नॉर्म्स तक नहीं जानते हैं। लेकिन ये सब चीज़ें तब हो सकेगा जब आप, ये सब चीज़ें तभी हो पाएगा जब आप आगे लॉकडाउन खुलने के बाद कोर्ट जाओगे। अभी फ़िलहाल देखो ट्वेंटी थ्री थर्टी फाइव वगैरह नहीं होता बेटा, one two three X Y Z होता है मेघा। लेकिन अगर, और वो सबसे अच्छा उनका केस बनेगा जो बच्चे पिछले पहले पास कर चुके हैं for writing some imaginary number और उनको भी UFM इस बार दे दिया गया है, उनके पास तो बहुत अच्छा मामला बनता है कि भाई पिछले साल मैं पास हूँ, इस बार फेल हूँ, क्यों? तो आप समझो अभी तो कोई कुछ नहीं कर सकता, आप लोग सिर्फ, क्योंकि मैं ट्विटर में तो हूँ नहीं, मैं उसमें एक्टिव बिल्कुल भी नहीं हूँ, और आप सिर्फ ये काम कर सकते हो आप कि आप सबसे पहले इस का जो आपने ट्रेंड चालू किया है उसको आप लोग रेगुलर यूज़ कर सकते हो इस सोशल मीडिया को। लेकिन अल्टीमेटली तो देखो आपको यूनाइट होके इसके खिलाफ एक बार जाना पड़ेगा ssc. हालांकि ssc में तो मैंने सुना था कुछ बच्चे गए थे, उनको सीधा कह दिया गया कि जो करना है कर लो, कुछ नहीं हो सकता। लेकिन मेरा मानना है कि अगर आप यूनाइटेड होके जाओगे, क्योंकि इतना आगे बढ़ने के बाद आप लोग को इस तरह से आउट कर दिया जा रहा है, वो सही नहीं है। और अगर इस मामले में अगर जाओगे तो काइंडली एक और इश्यू उसमें उठा लेना सबसे पहले कि जो करेक्शंस होते हैं, हमें कहाँ पे कितना मार्क्स मिल रहा है और क्यों मार्क्स कट रहा है, वो भी उसमें मेंशन होना चाहिए, जो कि डिस्क्रिप्टिव में ज़रूरी है। और अपना वो जो मुझे याद नहीं आ रहा है, मुझे लगता है तीन साल पहले का मैं बता रही हूँ, उसमें जो स्केच पेन इस्तेमाल किए थे बच्चे, उसमें जो जजमेंट आया था, वो जजमेंट ज़रा निकाल के ठीक से रीड कर लो, क्योंकि वो जजमेंट आपको बहुत काम में आएगा, क्योंकि वो भी UNFAIRmeans कह के उनको ज़ीरो अवॉर्डेड था और उसमें वो कोर्ट का फैसला बच्चों के पक्ष में आया था, तो वो भी आप देख लो, ठीक है। उसके अलावा किसी तरह का कोई बात हो तो आप हमें पर्सनल मैसेज कर सकते हो या इसमें आप कमेंट्स में डाल सकते हो। लेकिन आप एक चीज़ और जान लो कि इसमें आप लोग सबको यूनाइटेड होके और आपको इसमें प्रॉपर लॉयर के गाइडेंस भी लेना पड़ेगा और आपको पहले के जो जजमेंट्स हैं वो निकाल के रखने पड़ेंगे। तो तीन या चार साल पहले का जजमेंट है, जो पहली बार एग्ज़ाम हुआ था ना, उस समय का जजमेंट है, वो निकाल लो आप लोग, आपके फेवर में आएगा। और अभी आप लोग बस घर में रहो, सेफ रहो, पढ़ाई के लिए समय है, पढ़ते रहेंगे बाद में। ऑनलाइन क्लास आपने अगर लिया हुआ है तो ऑनलाइन में मैंने kd live में अभी भी क्लासेस ले रही हूँ। और घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और बस खाली एक आप लोग जो होमवर्क है वो करके रखो, ताकि जैसे खुलेगा वैसे हम आपको फिर आगे कोई गाइडेंस की ज़रूरत हो कर देंगे। लेकिन सोशल मीडिया में जितने आप लोग एक्टिव हो अच्छी बात है, लेकिन उसमें पहले आप लोग एक सामंजस्य बनाइए और एक प्रॉपर गाइडेंस किसी लॉयर से लीजिए और प्रीवियस जजमेंट्स पर आप लोग पहले कम से कम काम करिए। तो ये सब देख के दूसरी बात है, दो चार ऐसे बच्चे इकट्ठा करिए जो पिछले साल या उसके पहले वो पास कर गए, ये कर, यू, उनका सेम तरह के अगर उन्होंने उस तरह का डाला था नंबर तब पास कर गए, इस बार उनका UFM आ गया। तो पहले के भी ऐसे आंसर शीट्स आपको जुगाड़ करने पड़ेंगे, तब जाके वो आप लोग आगे आप लोग को सक्सेस होने के ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि आपको दिखाना पड़ेगा कि पहले ऐसा नहीं हो रहा था, बीच में कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, फिर ऐसा हो गया, तो हमें सपना तो नहीं आएगा ना। लॉकडाउन कब तक चलेगा बता दें। पहले तो आज जो सुबह मीटिंग हुई है प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर का, मोदी जी का, ग्यारह चीफ मिनिस्टर में से दस चीफ मिनिस्टर ने तो कह दिया है कि तीस डाउन तक, तीस अप्रैल तक लॉकडाउन होना चाहिए। तो तीस अप्रैल तक तो खैर दिल्ली सरकार ने भी कहा है, तो तीस तक तो कुछ हो नहीं सकता, ठीक है ना। और बताइए।
चलिए आप लोग सोच लीजिए क्या करना है और उसके बाद हमें आप लोग चाहे तो हमें आप लोग बता दीजिएगा, लेकिन पहले तो आप लोग पहले होमवर्क कर लीजिए। पहला कोई अच्छा लॉयर, दूसरा अपने पुराने जितने जजमेंट्स इस मामले में उसका, तीसरा ऐसे बच्चों को जिनका पहले UFM नहीं आया, सेम तरह के एड्रेस वगैरह लिखने पर अब आ गया हो, पुराने टेस्ट पेपर्स जितने भी हैं आपके डिस्क्रिप्टिव के उनको खोज के निकाल लीजिए। जो आज नौकरी कर रहे हैं उनका UFM नहीं आया, अब आ गया आपका, तो ये सब करके आप लोग तैयार रखिए। बाकी आ, किसी तरह का कोई बात हो तो फिर मैं आऊँगी live. Thank you so much.